नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका ABHISHEK Tutorial पे स्वागत करता हूं। बिहार board pariksha 2021 जो होने वाली है, मैट्रिक इंटर की परीक्षा 2021 में जो हो रही है, उसके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी यहां पे आ गई है। क्योंकि जैसा कि आप लोग को पता था कि सिलेबस जो 30% जो छोटा हुआ था वो तो सबको यहाँ पे पता था, लेकिन अब जो है वो आपका बिल्कुल बड़ी खबर आ रही है यहाँ पे कि जो अब जो ऑब्जेक्टिव का जो पैटर्न होगा वो 80%, जी हाँ, जो पहले 50-50 का चल रहा था वो 80% पे विचार, यानी कि न्यू पैटर्न बहुत ज़्यादा इजी, बहुत ज़्यादा, यानी कि आप सोच नहीं सकते हैं जितना इजी हो गया है। तो हालांकि आप लोगों को पता है कि ये जो पीरियड चल रहा है कोरोना का पीरियड, तो इसमें सभी का जो प्रॉब्लम जो हुई है उसे प्रॉब्लम को देखते हुए कहीं ना कहीं ये कदम उठाया गया होगा। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब करके घंटी जरूर बजा दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे पल पल की अपडेट आपको पहले मिलती है। अगर आप घंटी नहीं बजाओगे तो आपको कोई भी अपडेट जो है वो आपको नहीं मिल पाएगी। इसलिए बार बार बोलता हूँ घंटी का बटन दबा लेना, तभी आपको अपडेट आपको मिलती रहेगी, करंट अपडेट। तो जल्दी से वीडियो की शुरुआत हम लोग कर लेते हैं।
डॉटनेट पे होगा आपके सभी मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी डाउट का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और सबमिट करने के 3 सेकंड के अंदर उसका वीडियो सॉल्यूशन पाओ। क्लास 6 से 12 से लेकर NEET, IIT, JEE mains and advance के सभी डाउट का सफाया। दोस्तों इसका एक और खासियत है, एक व्हाट्सएप नंबर दिया गया है 8400 400 400, जहां पर आप अपने प्रॉब्लम को सबमिट कीजिए और तुरंत 3 सेकंड के अंदर वीडियो सोल्यूशन पा सकेंगे। तो जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिया गया है, आज ही डाउनलोड कीजिए डाउटनेट ऐप को।
शुरू से ही ये कयास लगाया जा रहा था कि बिहार बोर्ड जो है वो सिलेबस को कम क्यों नहीं कर रही है, कब कम करेगी। बहुत लोगों की ये क्वेरी आ रही थी, जबकि मैं पहले ही बताया था आपको कि वीडियो पे मैं बता दिया था कि 30% सिलेबस कम होगा, कम होगा, कम होगा, लेकिन बहुत लोग विश्वास किए थे। लेकिन कुछ जो 2-3 लोग, 10 लोग ऐसे थे जिन्होंने कहा था कि प्रूफ दो, प्रूफ दो, प्रूफ दो। तो पहले मैं ये बता दूँ कि बिहार बोर्ड जो है एग्ज़ाम के टाइम में न्यू कुछ अभी नहीं जारी करेगी। आपका जो रिड्यूस हुआ है 30% सिलेबस, क्योंकि बिहार बोर्ड जो है वो आपको पहले से पता है कि NCERT के सिलेबस को ही फॉलो करती है। तो जब NCERT ने खुद कह दिया है कि अब 30% सिलेबस हम लोग कम कर रहे हैं, तो बिहार बोर्ड को यहाँ से फिर से सिलेबस जारी करने की ज़रूरत नहीं है। बस उन्होंने एक कह दिया है कि 30% जो सिलेबस है वो आपका कम हो जाएगा। अब यहाँ पे बड़ी अपडेट ये है जो 30% सिलेबस कम हो गई है। चलिए ठीक है, 30% सिलेबस कम हो गई है, लेकिन छात्रों को प्रॉब्लम ये हो रही है क्योंकि इस बार जो पैटर्न चेंज हुआ है कि 100 नंबर इंग्लिश हुआ है और 100 नंबर हिंदी हुआ है। पहले होता था 150 नंबर का आप ले सकते थे, लेकिन इस बार 100 मार्क्स का हो गया है। और एक और चेंजेज हुआ कि अतिरिक्त विषय को जोड़ दिया गया। पहले 5वीं सब्जेक्ट होती थी, इस बार 6वीं सब्जेक्ट हो रही है। तो यहाँ पे लोगों को दिक्कत ये है कि ये जो पैटर्न चेंज हुआ है तो जो परसेंटेज 30% चेंज हुआ है तो क्या 100 में 70 नंबर का एग्ज़ाम आएगा? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, 100 में 100 नंबर का ही एग्ज़ाम आएगा, सिर्फ आपको कुछ चैप्टर्स जो हैं वो कम पढ़ने पड़ेंगे। तो बात करते हैं कौन से चैप्टर्स कम कर पढ़ने पड़ेंगे। तो जो आपका CBSE का जो सिलेबस आया है, new syllabus आपको गूगल पर मिल जाएगा, या बोलिएगा तो मैं आपको अलग से वीडियो दे दूँगा, तो उस वीडियो में बता दूँगा कि कौन कौन सा सिलेबस कट हुआ है और आपको उसे छोड़कर ही वो सिलेबस पढ़ना है। आप बोलिएगा तो मैं बता दूंगा, हर चैप्टर का एक एक करके वीडियो दे दूंगा। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोग को रिड्यूस वाला सिलेबस चाहिए, ठीक है, तो कमेंट करके बताना, मैं उस पर एक वीडियो दे दूंगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं जो ये बात हो रही है कि 80% जो ऑब्जेक्टिव का मामला आया है कि 80% ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे, तो ये देखो जो 80% का जो मामला है वो विचारणीय है। यानी कि अगर ये जो कोरोना का रफ्तार है अगर ये नहीं कमता है तो एग्ज़ाम को कंडक्ट कराने में बहुत प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। इसलिए क्वेश्चन को इजी करने के लिए, एग्ज़ाम को इजी करने के लिए जो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन है उसे कम कर 80% यानी 100 में 80 नंबर का एग्ज़ाम जो होगा वो ऑब्जेक्टिव का होगा और 20 नंबर ही सब्जेक्टिव के प्रश्न होंगे। तो ये आपके लिए बहुत बड़ी अपडेट है, तो बिल्कुल तैयारी में लग जाइए। और आपको ये भी बता दें कि सिलेबस तो दूंगा ही दूंगा, साथ ही साथ बहुत जल्द इस चैनल पे आपका जो है क्रैश कोर्स शुरू किया जा रहा है 10वीं और 12वीं दोनों के लिए, ठीक है। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा क्योंकि क्रैश कोर्स की तैयारी पूरी हो गई है, कुछ दिनों में ही क्रैश कोर्स new syllabus पे बेस्ड शुरू कर दिया जाएगा। तो जल्दी से वीडियो को शेयर जरूर कर दें आप।